नमस्कार, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज हम लोग वर्ग पाँच के गणित के पाठ भिन्न की चर्चा करेंगे। आपको कहानी सुनना पसंद आता है ना? चलिए एक छोटी सी कहानी। सीमा के घर में दो जानवर हैं पालतू, एक कुत्ता और एक बिल्ली। उसकी माँ, यानी सीमा की माँ ने सीमा को एक रोटी दिया और कहा कि इसे दोनों जानवरों में आधे आधे बांट दो। अब सीमा सोच में पड़ गई। उसने ये रोटी लिया, कैसे इसे बांटा जाए? तो काफ़ी दिमाग लाना, लगाने के बाद उसने ऐसे किया इसे, रोटी को इस तरह से, और इस तरह से इस रोटी के दो टुकड़े कर दिए। तो पूरी रोटी कैसी थी? ये इस तरह से गोल थी। कुत्ते का हिस्सा ये आधा और बिल्ली का हिस्सा ये भी आधा। आधा क्या? आधा रोटी। यस। अब उसके दोस्त ने उससे पूछा कि ये आधा रोटी को हम लोग गणितीय भाषा में कैसे लिखेंगे? ये दो आधा, एक कुत्ते का हिस्सा और एक बिल्ली का हिस्सा, तो इसे गणितीय भाषा में कैसे लिखेंगे?
आइए हम लोग विचार करते हैं, कितने टुकड़े हैं? दो। एक रोटी के टुकड़े कितने किए गए? दो। दो टुकड़े। और कुत्ते को कितना मिला? एक टुकड़ा, यानी एक हिस्सा। तो ये हो गया एक। तो आधा रोटी को हमने व्यक्त कैसे किया? एक बटा दो। फिर ये भी तो एक बटा दो हुआ, बिल्ली का हिस्सा भी एक बटा दो। इसे एक और गतिविधि से हम समझते हैं। आप भी अपना एक पेज निकाल लें। अब इस पेज को इस तरह से मोड़े। देखिए दो भागों में बट गया ना। अब एक भाग को आप कलर पेंसिल या क्रेयॉन किसी भी चीज से इसे रंगे। हमने पहले से रंग के रखा है इस तरह से। क्या आप बता सकते हैं कि ये रंगे हुए भाग को गणितीय भाषा में हम कैसे लिखेंगे? टुकड़े कितने हुए? दो, और उसमें रंगा हुआ भाग क्या है? एक। तो इसे हम कैसे लिखेंगे? एक बटा दो, यानी टुकड़े हुए दो और उसका ये लाल वाला हिस्सा हुआ एक। एक और गतिविधि हम करते हैं। ये दो टुकड़े थे, दो बार हमने मोड़ा था। अब इसको हम एक बार और ऐसे मोड़ते हैं इस तरह से। आप भी हमारे साथ साथ ये गतिविधि करें। अब कितने हिस्से हो गए इस कागज के? कागज हमारे पास एक था और इसमें भाग कितने हो गए? चार। एक, दो, तीन, चार। अब इस वाले भाग को हम रंगते हैं, है ना, या इस वाले, इस वाले भाग को, किसी एक भाग को हम रंगते हैं। आप रंगिए, मैंने पहले से रंग के रखा है, ये देखिए। तो ये चार भाग थे और इस चार भाग से में मैंने एक रंग को हमने रंगा है। तो इस एक रंग को, एक भाग को हम गणितीय भाषा में कैसे लिखेंगे? चूंकि टुकड़े हुए थे कितने? चार टुकड़े किए थे हमने चार, उसमें से एक भाग लिया तो ये हो गया एक बटा चार या चौथाई।
इसे ही हम भिन्न कहते हैं। ये जो हिस्सा हुआ ना, इस हिस्से को ही हम लोग गणितीय भाषा में भिन्न कहते हैं। इसमें आ, इसमें नीचे वाले भाग को हम कहते हैं हर या डिनोमिनेटर, और इस ऊपर वाले भाग को कहते हैं अंश या न्यूमरेटर। अब इसे एक और गतिविधि से हम समझेंगे। हमारे पास ये टमाटर हैं आठ, तो इसका आधा अगर मुझे किसी को देना होगा तो कितना देना होगा? ये ये आधा हो गया, अर्थात एक बटा दो हमें देना है, तो ये हो गया एक बटा दो, ये हो गया एक बटा दो। अब फिर से हम देखते हैं, इस आठ टमाटर में से अगर एक बटा चार हमें निकालना है तो कैसे निकालेंगे? चार भाग में हम इसे कर देते हैं, एक भाग, एक भाग, ये दो भाग, ये तीसरा भाग, ये चौथा भाग। चूंकि हमें एक बटे चार चाहिए था, इसलिए हमने इसे पहले चार भाग में कर दिया। अब इस चार भाग में से एक भाग को निकाल दिया, तो ये हो गए इस आठ टमाटर के एक बटा चार, ये एक बटा चार हो गए। अब फिर से हम देखते हैं, हमारे पास अब हमने ये छह टमाटर लिए हैं, छह टमाटर लिए हैं। अब इसका हमें एक बटा तीन, एक बटा तीन टमाटर लेना है, तो हम इसे तीन भाग में कर देंगे, एक भाग, ये दो भाग, ये तीन भाग, तीन भाग में कर दिया तो एक बटा तीन का अर्थ हो गया ये दो टमाटर। तो यहाँ एक बटा तीन का अर्थ हो गया, इस छह टमाटर में से एक बटा तीन का अर्थ हो गया दो टमाटर। तो आ, अगर हम फिर से हम लेते हैं एक और एक और थोड़ा सा करते हैं तो और क्लियर होगा। हमारे पास छह टमाटर हैं और हम इसमें से लेना चाहते हैं दो बटा तीन। इस छह टमाटर में से दो बटा तीन टमाटर लेना चाहते हैं। तो यहाँ हर में हम देख रहे हैं या नीचे में देख रहे हैं कितने भाग हमें करने हैं? तीन। यहाँ तीन का अर्थ है हमें तीन भाग करने हैं। तो एक भाग, दो भाग और तीन भाग। तो इसमें से कितने भाग हमें लेने हैं? दो भाग। तो ये हो गया हमारा छह टमाटर का दो बटा तीन। आशा है कि जो हमने आज भिन्न की अवधारणा समझने की कोशिश की आ, वो आ, सभी को समझ में आ गया होगा। आपके जो अभ्यास के प्रश्न हैं उसे आप अब बनाएँ और फिर अगले पार्ट में फिर हम लोग इससे आगे की चर्चा करेंगे। धन्यवाद।